Total immunoglobulin IgE test क्या है? टोटल igE test एक allergy test है जो रक्त में मौजूद इम्यूनोग्लोबुलिन igE की संपूर्ण मात्रा का पता लगाने के लिए किया जाता है। जब भी आपका शरीर बाहरी पदार्थों जैसे सूक्ष्म जीवों या एलर्जी पैदा करने वाले पदार्थों के संपर्क में आता है तो प्रतिरक्षा प्रणाली उनसे लड़ने के लिए विशेष प्रोटीन बनाती है जिन्हें एंटीबॉडीज या इम्यूनोग्लोबुलिन कहा जाता है। igE एलर्जिक प्रतिक्रिया के खिलाफ बनने वाले एंटीबॉडीज हैं। जैसे ही आप किसी एलर्जिक पदार्थ के संपर्क में आते हैं तो आपका शरीर उसके प्रति igE बनाने लगता है। ये एंटीबॉडीज विशेष सफेद रक्त कोशिकाओं से जुड़ जाते हैं और हिस्टामिन समेत कई रसायनों के स्राव को उत्तेजित करते हैं। किसी भी एलर्जिक रिएक्शन में पैदा होने वाले लक्षणों का कारण हिस्टामिन होता है। एलर्जी पैदा करने वाले कुछ सामान्य पदार्थों में पराग, पोलन, जानवरों की रूसी और धूल आदि शामिल है। इस टेस्ट से ये पता लगाया जा सकता है कि व्यक्ति को क्या एलर्जी हुई है। हालांकि टोटल igE test की मदद से ये पता नहीं लगाया जा सकता कि व्यक्ति को एलर्जी किस चीज से हुई है। टोटल igE test किस लिए किया जाता है? यदि आपके शरीर में एलर्जी के लक्षण दिखाई देते हैं और उसके कारण का पता नहीं होता है तो डॉक्टर टोटल igE test की सलाह दे सकते हैं। एलर्जिक रिएक्शन शरीर के किसी भी भाग में हो सकता है, जिसके अनुसार इसके लक्षण भी अलग-अलग हो सकते हैं, जैसे श्वसन प्रणाली के लक्षण छींकना, बंद नाक या नाक बहना, नाक में खुजली होना, छाती में जकड़न, खांसी, घरघराहट, तेजी से सांस लेना, सांस फूलना, त्वचा पित्ती, त्वचा पर खुजली, सामान्य से गंभीर सूजन, एक्जिमा, आंखें, आंखों में खुजली, आंखों में पानी आना, आंखों में लालिमा, पेट जी मिचलाना और बार बार उल्टी आना, लगातार दस्त होना, पेट में दर्द, अनुयायी चिंता, व्याकुलता, होंठों में सूजन, जीभ में सूजन, गले में जकड़न, बोलने में तकलीफ, बेहोशी, नाड़ी धीमी होना। कुछ गंभीर मामलों में एनाफिलेक्सिस जैसी गंभीर समस्या भी हो सकती है। ये एलर्जिक प्रतिक्रिया पूरे शरीर को प्रभावित करती है, जो जीवन के लिए काफी घातक है। चूंकि igE के स्तर परजीवी संक्रमण के दौरान बढ़ जाते हैं, इसीलिए ये टेस्ट परजीवी संक्रमणों की जांच करने के लिए भी किया जाता है। टोटल igE test से पहले टोटल igE test की तैयारी कैसे करें? इस टेस्ट के लिए किसी भी तैयारी की जरूरत नहीं होती है। हालांकि अगर आप कोई भी दवा या सप्लीमेंट ले रहे हैं तो इसके बारे में डॉक्टर को अवश्य बताएं। टोटल igE test के दौरान टोटल igE test कैसे किया जाता है? डॉक्टर आपकी बांह की नस में सुई लगाकर रक्त की थोड़ी सी मात्रा ले लेंगे। टेस्ट से पहले आपको डॉक्टर इसकी प्रक्रिया के बारे में समझा देंगे। सैंपल को कंटेनर में रखकर उसे लैब में टेस्टिंग के लिए भेज दिया जाएगा। पूरी प्रक्रिया में कुछ मिनट का ही समय लगता है। इस टेस्ट के बाद आपको सुई लगी जगह पर दर्द या नील भी हो सकता है, जो कि कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा। यदि ये ठीक नहीं होता है तो डॉक्टर को दिखा लें।
टोटल igE test के परिणाम का क्या मतलब है? टोटल igE test के परिणाम क्या बताते हैं? सामान्य परिणाम यदि इम्यूनोग्लोबुलिन की मात्रा 75 किलो यूनिट प्रति लीटर को एल आती है तो टेस्ट के परिणामों को सामान्य माना जाता है। यदि टोटल igE का स्तर 20 को एल से कम है तो भी यह संकेत देता है कि व्यक्ति को किसी भी तरह की कोई एलर्जी नहीं हुई है। हालांकि कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि व्यक्ति को एलर्जी है लेकिन टोटल igE का स्तर सामान्य है। लगातार दो बार एलर्जी होने पर igE का स्तर कम हो सकता है। इसके अलावा कभी-कभी इम्यून विकार होने के कारण भी व्यक्ति में एलर्जी संबंधी लक्षण दिखाई दे सकते हैं, जबकि इस दौरान भी igE का स्तर कम ही रहता है। असामान्य परिणाम यदि इम्यूनोग्लोबुलिन का स्तर 5000 किलो यूनिट प्रति लीटर से अधिक है तो यह संकेत देता है कि व्यक्ति को अत्यधिक एलर्जी है। व्यक्ति एलर्जिक पदार्थ के प्रति जितना अधिक संवेदनशील होगा, उसके रक्त में टोटल igE का स्तर भी उतना ही अधिक मिलेगा। व्यक्ति किस पदार्थ के प्रति संवेदनशील है इसकी जांच करने के लिए doctor allergen specific IgE test करवाने की सलाह दे सकते हैं।